चीजें बदल चुकी हैं Google it. Health problems? Google it. Relationship problems? Google it. अगर तुम बाहर जा रहे हो, तो अपना phone साथ लेके जाओ. What could possibly go wrong? तो यह ऐसे काम करता है valuable होती है क्यों I hate you ask and किसके लिए valuable होती है well advertiser से good start हो सकते हैं with a large amount of data उन्हें exactly पता होता है कि किसे target करना है कैसे target करना है so that वो तुमसे चीजे खरिदवा सकें thank god वो तुम्हारा data access नहीं कर सकते right you are wrong वो तुम्हारा data access कर सकते है and it's not your data anymore welcome to the world of data dalals ये 200 billion dollars की industry है जो काम करती है तुम्हारा personal data दूसरी companies को बेच के right now तुम tech giants के बारे में सोच रहे होगे like google और facebook बट मैं उनके बारे में बात नहीं कर रहा हूं जहां तक मैं जानता हूं ये companies तुम्हारा data नहीं बेस्थी बाकी companies के बारे में बात कर रहा हूं मैι जो अमेरिका में operate कर रही है तॊटली faceless companies जिनके बारे में तुम जानते तक नहीं जो चुप चुप के काम करते हैं ये companies तुम्हारा data gather करती है बिना तुमारे जाने तुमял तुम्हारी health information, तुम्हारे buying habits, तुम किस restaurant में खाना खाते हो, तुम कहां से समान खरीदते हो, ये companies तुम्हारा सारा data, दूसरी companies के साथ रेंगोशियेट करती है, और millions of dollars कमाती है, सब तुम्हारे पीठ के पीछे. अगर तुम्हें लोगों के data से पैसा कमाना है, तो तुम्हें data collect करना start करना होगा, काफी मुश्किल लग रहा है न, बट ये इतना मुश्किल भी नहीं है, जितना तुम imagine कर रहे हो, आज के टाइम पे लोग अपनी information willingly provide करते हैं, बिना ये realize किये कि उस data को extract करके बेचा भी जा सकता है, let's start with public information, जो तुम्हें किसी भी social media pages पे देखने को मिल सकती है, जो pages उन्हें पसंद है, जो locations उन्होंने visit करी है, relationship status, hobbies, friends list, उनके property registration, land registry, court records, birth certificates, voter ID information, bankruptcy information, ये सब publicly accessible है, बट न, ये enough data नहीं है, हमें और data चाहिए होगा, तुम्हें उस company के पास जाना चाहिए, जो अप उने customers का data बेचने के लिए ready हो, yes, वो तुम्हारा favorite mall, जहां से तुम समान खरीते हो, उनके पास तुम्हारी सारा information है, तुम क्या खरीते हो, कब खरीते हो, कितना frequently खरीते हो, and guess what, ये सारा data बेचने के लिए ready है, free websites and apps design करो, जो दिखने में ordinary लगें, बट उनके actual intentions को hide करके रखो, उन websites and apps पे जो तुमने trackers लगाए हैं, उससे तुम यूजर्स की location and contacts को track कर सकते हो, and तुमने इन websites पे cookies भी देखियोंगी, funny name है na, cookies, क्या तुम्हें कुछ idea भी है, cookies खाकां करती हैं, इन में से काफी cookies तुम देटा बेचने के लिए ready है, now तुम ये पूछ रहे होगे कि क्या ये सब legal है, of course it is, उन्होंने खुद agree किया है, ये सारी information देने के लिए, उनके सामने जो भी pop-ups आए, उन सब को उन्होंने agree किया है, जो भी facebook pages उन्होंने public किये हैं, वो उन्होंने खुद किये हुए है, उन को को नहीं पता कि उन्होंने किस चीज़ को agree and accept किया है, बढ़ हमारे पास वो सारे digital signatures हैं, ये सारे data points little pieces of gold हैं, जितना data तुम collect करोगे, उतना ही better तुम इस process के next stage के लिए बनोगे, लुक, data random bits of information नहीं होता, actual में data का असली मतलब होता है, human behavior, नौ जो data, तुमने अज़र data दलाल collect किया है, उससे हम product बनाएंगे, इस सारे data को sort and aggregate करना पड़ेगा, जितने भी logo से हमने ये data collect किया है, फिर हम उससे profiling करेंगे, हमें इससे कोई फरक नहीं पड़ता कि उन्हें ये brand पसंद है, वो brand पसंद है, उन्हें baseball पसंद है, या basketball पसंद है, वो walmart में shopping करना पसंद करते हैं, या फिर big bazaar में, हमें सिर्फ patterns ढूनने हैं, जो data हमने collect किया है, उससे हम patterns ढूनेंगे, कि तुम्हारा behavior कैसा है, तुमार रहते हो, कहां work करते हो, किस restaurant में जाते हो, किस के घरों में जाना पसंद करते हो, तुमारे credit score से पता चलता है कि तुमारी कितनी ज़्यादा income है और तुमारा कितना debt है, तुमारे contact से पता चलता है कि तुमारे close friends कौन है, तुम उन close friends से कितनी बार बात करते हो, और तुमारे and close friends के दाद कितनी healthy friendship है तुम्हारी internet history देखने से पता चलता है कि तुम्हें कोई health problem है या नहीं तुम्हारे religious affiliations क्या है तुम्हारे interest क्या है जो तुम सर्च करते हो तुम्हारे कोई travel plans है या नहीं तुम जो online shopping करते हो तुम्हारी उसमे preferences क्या है इतने सारे prediction से हर बंदे की एक profile बनती है profile जो ये दिखाती है कि वो बंदा exactly कौन है वो कैसे सोचता है और बंदा कैसे behave करता है वो है हमारा product एक well wrapped product जो एक बंदे के behavior से भरा पड़ा हुआ है अब हम इस सारे data को profile में package कर चुके हैं now it's the time to start selling अब तुम ये सोच रहे होगे कि ये information तुम किसे बेचोगे जवाब है जिसे भी ये information चाहिए हो right now तुम्हारे main customers होंगे marketing companies अगर हमारे पास ऐसे लोगों की list है जिनके buying behaviors देखके हम ये पता कर सकते हैं कि वो health conscious है या नहीं ऐसी information handful of companies के लिए बहुत ज़ादा important होंगी like gym, personal trainers, health benefit restaurants, health benefit companies, online fitness websites ये सारी companies उस information में बहुत ज़ादा interested होंगी because जितना वो targeted advertisement करेंगे उतना ही advertisement से उन्हें return मिलेगा यहीं पे तुम का माते हो, तुम ये data बेच सकते हो and it's a win-win situation to both of you क्या तुम यहीं तक रुकना चाते हो, you know वो profiles और क्या कर सकती है, वो profiles तुमारे life की riskiness भी बता सकती है and इस information को पाने के लिए insurance companies मू मांगी कीमत दे सकती है अगर तुमने एक new bike खरीदी है, तो ready हो जाओ एक general insurance company, तुमारे उस information को flag off करने लगेगी फिर तुम इस insurance को खरीदोगे, और high premium भरना start कर दोगे bank भी इस information में बहुत interested होगी because वो तुमारी search history देखके, तुमारी credit card के purchases के बारे में जान सकते है कि तुमने कोई luxury item खरीदी है या नहीं उसके वेज़ेस पे वो तुमारे loan के interest rate कम या जादा कर सकते है and वो तुमें loan देना चाते हैं नहीं, वो भी decide कर सकते है what about सरकार, सरकार को तुमारी location में बहुत जादा interest होगा especially अगर तुम government के radar में होतो and what about other data dalal, एक data dalal, दूसरे data dalal को data sell करता है ये entire industry data dalal का एक web है जहाँ पे एक data dalal, दूसरी company को information sell करता है and वो company again दूसरे data dalal को information again sell करती है and information sell करने की price उस information के sensitivity पर depend करती है and do you know currently एक brand को एक email की information sell करने का price है 89 dollars now I think तुमारे mind में एक question उठ रहा होगा and maybe ये video के starting से ही तुम पूछना चाते थे वो है chances हैं अगर तुम उस world में पैदा हुए हो जहां पर surveillance, technology and internet exist करता है तुम शायद इस information के regarding इतना bother नहीं करोगे now ये सिर्फ तुम ही नहीं सोचते हो काफी लोग ऐसी mentality रखते हैं and बोलते हैं I have nothing to hide therefore nothing to fear now this shows data दलालो की industry में एक moral dilemma है because तुमारा data बेचने के बाद तुम काफी websites and apps को free में use कर सकते हो तो does it really matter to you after all data को criminals को track करने के लिए भी use किया जा सकता है data को epidemics को predict करने के लिए भी use किया जाता है to treat diseases and many more things but अगर तुमारा data किसी wrong hand में चला जाए या फिर एक company तुमारे data को एक ऐसे आदमी को बेच दे जिसकी intention उन्हें पता ही नहीं हो तो क्या होगा या फिर एक authoritative government उस data को अपने ही citizens पे use करे जो citizens उस government के खिलाफ बोल रहे हो तब तुम क्या करोगे इसका एक ही मतलब है तुमारा data तुमारा है ही नहीं अभी तक अगर तुम ये वीडियो देख रहे हो then you guys are awesome man seriously अगर वीडियो तुमें अच्छी लगी हो तो मुझे comment करके बताना which was the best part अगर तुमने अभी तक only fans पे वीडियो नहीं देखिया तो left video पे क्लिक करो और अगर dark web पे वीडियो देखनी है तो right video पे क्लिक करो